शारदीय नवरात्रि से माँ दुर्गा इन छह राशियों को बनाएंगी मालामाल, इन पर बरसाएंगी अपनी कृपा। हिंदू पंचांग के अनुसार शरद नवरात्रि तीन अक्टूबर से शुरू हो रही है। नवरात्रि में माँ दुर्गा के नौ रूपों की विधि विधान से पूजा की जाती है। साल में कुल चार नवरात्रि होती हैं, जिनमें से चैत्र और शरद नवरात्रि का बहुत महत्व है। माँ दुर्गा शेर की सवारी करती हैं, लेकिन जब वह धरती पर आती हैं तो माँ दुर्गा जी अलग अलग वाहनों पर सवार होकर आती हैं। इस बार माँ दुर्गा जी पालकी पर सवार होकर धरती पर आएंगी। दोस्तों, माता रानी की कृपा से इस बार नवरात्रि में दिव्य दुर्लभ महाशुभ महालक्ष्मी योग बन रहा है। बारह राशियों में से छह राशियां करोड़पति बन जाएंगी। दोस्तों, आपको बता दें कि माँ दुर्गा जी की कृपा से इस शारदीय नवरात्रि में माँ लक्ष्मी योग बन रहा है, जिससे बारह में से छह राशियों की किस्मत चमकने वाली है। धन की देवी स्वयं माँ लक्ष्मी जी इस बार शरद नवरात्रि में इन छह राशियों के घर पधार रही हैं, जिसके कारण अब इन छह राशियों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट दूर हो जाएंगे। इनका अंत होने वाला है और अब माँ दुर्गा जी की कृपा से इन छह राशियों के लोगों के जीवन में अपार खुशियां आने वाली हैं, जिसके कारण इन छह राशियों के लोगों का जीवन बदल जाएगा या जो भाग्यशाली और सौभाग्यशाली राशियां हैं, क्योंकि इस बार शारदीय नवरात्रि में माता रानी की कृपा से मां लक्ष्मी योग बन रहा है। ये छह राशियां करोड़पति बनने जा रही हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि शारदीय नवरात्रि से अब छह राशियों के अच्छे दिन शुरू होने जा रहे हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो कौन सी भाग्यशाली और किस्मत वाली राशियां हैं जिन्हें बड़ा धन लाभ मिलने वाला है और किसका जीवन अपार खुशियों से भरने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिए, इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए, क्योंकि ये वीडियो इन छह राशियों के लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि हर साल शारदीय नवरात्रि का पर्व अश्विन माह में मनाया जाता है। इस बार शारदीय नवरात्रि का पर्व अक्टूबर 2024 में मनाया जाएगा। नवरात्रि की अष्टमी नवमी तिथि पर कई शुभ योग भी बनेंगे, जिससे इन छह राशियों पर इसका असर देखने को मिलेगा। दोस्तों, शारदीय नवरात्रि तीन अक्टूबर को कई शुभ योगों में शुरू होगी। तीन अक्टूबर की सुबह सर्व सर्वार्थ सिद्धि, कुछ समय के लिए योग भी बनेंगे, इस पर भी ऐसा ही देखने को मिलेगा। दिन की खास बात यह है कि इस दिन बुध और सूर्य कन्या राशि में रहेंगे, जिससे बुध द्वितीया नाम का राजयोग बनेगा। इन शुभ योगों के कारण माँ दुर्गा इन राशियों पर अपनी कृपा बरसाएंगी और उनके लिए धन का पिटारा भी खोलेंगी। पंचांग के अनुसार इस साल नवरात्रि बहुत ही शुभ संयोग के साथ शुरू होगी, जिसके कारण कुछ राशियों को बहुत ही शुभ परिणाम मिलेंगे और धन में वृद्धि होगी।
तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट बॉक्स में दिल से जय माँ दुर्गा लिखें, ताकि आपको इस नवरात्रि में देवी दुर्गा के नौ रूपों का आशीर्वाद मिले और आपके जीवन की सभी समस्याएं देवी दुर्गा की कृपा से समाप्त हो सकें। आइए जानते हैं नवरात्रि में बन रहे दुर्लभ संयोग से किन राशियों की किस्मत चमकने वाली है। पहली राशि है कन्या। कन्या राशि के जातक आपको बता दें कि इस नवरात्रि माँ दुर्गा जी आप पर बेहद प्रसन्न हैं। कन्या राशि के जातक आपको बता दें कि इस नवरात्रि आपको अपने स्वास्थ्य को लेकर जो परेशानियां काफी समय से आ रही थीं, वह मां दुर्गा की कृपा से खत्म होने वाली हैं। कन्या राशि के जातक अपनी आमदनी के मामले में जबरदस्त बुद्धिमत्ता दिखाएंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में जबरदस्त सुधार आएगा। मां दुर्गा जी के आशीर्वाद से आप दिन रात तरक्की करेंगे। कन्या राशि के जातक अपने बच्चों की तरक्की देखकर खुश होंगे। कन्या राशि के जातक आपको बता दें कि नौकरी पेशा सभी लोगों को पदोन्नति मिलेगी और इन सभी लोगों के प्रभाव से उनकी मनचाही इच्छा पूरी होगी। मां दुर्गा जी के आशीर्वाद से आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। कन्या राशि के जातकों के पारिवारिक जीवन में पति पत्नी के बीच प्रेम में बढ़ोतरी होगी। इससे आप अपने पड़ोसियों की वाणी को भी प्रभावित कर सकते हैं। कन्या राशि के जातक जरूरतमंद लोगों की खूब मदद भी करेंगे। सभी सदस्यों के बीच अच्छा तालमेल और सहयोग की भावना देखने को मिलेगी। आप अपने प्रियजनों के साथ भी खुश रहेंगे। दोस्तों के साथ आप काफी अच्छा समय बिताएंगे। दूसरी बात, आपको पहले ही दिन से श्री माता हिमालय पुत्री यानी शैलपुत्री का आशीर्वाद मिलने वाला है, जिससे अब आपके जीवन में काफी बड़े बदलाव आने वाले हैं। माता जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में तरक्की के रास्ते खुलेंगे। सिंह राशि वाले जातकों आपको बता दें कि 3 अक्टूबर से सिंह राशि वालों के लिए दिन वरदान साबित होने वाला है और भाग्य के सहयोग से सिंह राशि वालों की सभी मनोकामनाएं पूरी होंगी और आपको कोई नया व्यापार शुरू करने का मौका भी मिलेगा। आप जीवन में नियम कायदों का पूरी तरह से पालन करेंगे और सभी की जरूरतों का पूरा ध्यान रखेंगे। इसके साथ ही व्यापारी वर्ग लाभ पाने के लिए हर कदम बहुत सोच समझकर उठाएंगे और अपनी जगह बनाने में सफल रहेंगे। नौकरी और पैसे वाले लोगों की बात करें तो नवरात्रि में बन रहे दुर्लभ संयोग की वजह से आपको किसी दूसरी कंपनी में अच्छी आमदनी वाला ऑफर मिल सकता है, जिससे करियर में तरक्की होगी। सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। अचानक धन लाभ होने की संभावना है। आपके जीवन में धन योग बना हुआ है। इन 9 दिनों में धन की देवी माता लक्ष्मी स्वयं आपके घर पधारने वाली हैं। आप अपने दिल और दिमाग में अधिक से अधिक धन कमाने के बारे में सोचेंगे और इस दिशा में काम भी करेंगे।
आपको अपने माता-पिता का आशीर्वाद प्राप्त होगा। भाई बहनों के साथ संबंध अच्छे रहेंगे। साथ ही आप अपने जीवन साथी के साथ कोई प्रॉपर्टी खरीदने की योजना बनाएंगे। साथ ही आपको बता दें कि अगर आप वर या वधू की तलाश में हैं तो इस नवरात्रि में माता रानी की कृपा से वह सपना भी बहुत जल्द पूरा होगा। दोस्तों, आपको बता दें कि अगर आप अपनी कोई भी मनचाही मनोकामना पूरी करना चाहते हैं तो माता रानी के मंदिर में जाकर माता रानी को बस एक चुंदरी चढ़ाएं, जिससे माता रानी प्रसन्न होंगी। मेष राशि वाले जातकों के लिए शारदीय नवरात्रि बहुत ही शुभ साबित होगी। दोस्तों, आपके घर में माँ दुर्गा जी का शुभ आगमन होने वाला है, जिसके चलते आप कई तरह के शुभ कार्यों में लगे रहेंगे। इसके साथ ही माँ दुर्गा जी के नौ स्वरूपों की कृपा आपके घर पर पड़ेगी, जिससे मेष राशि वाले जातकों का सौभाग्य बढ़ेगा। अगर आप इस नवरात्रि में पूरे मन से माँ दुर्गा जी की पूजा अर्चना करते हैं और विशेष कृपा के लिए तैयार रहते हैं तो इस दौरान आपको सभी क्षेत्रों में सफलता मिलेगी। आपकी सारी मेहनत रंग लाएगी। इसके साथ ही माता रानी आपके सभी कार्यों में आपका साथ देने वाली हैं। माता रानी की कृपा से आपको जो भी परेशानियां लंबे समय से चल रही थीं, वो परेशानियां अब खत्म होने वाली हैं। साथ ही आपको बता दें कि अगर आप व्यापारी वर्ग से हैं तो आपके व्यापार में खूब लाभ होने वाला है। आपके व्यापार में तरक्की होने वाली है। आपको खूब लाभ और धन लाभ होने वाला है, जिससे आप काफी खुश नजर आएंगे। तीन अक्टूबर से आपका दिन बदलने वाला है। माता रानी के शुभ आगमन के पहले ही दिन से आपको अपने घर में कोई नई खबर सुनने को मिलेगी। साथ ही इस दौरान आपके बच्चे भी अपनी पढ़ाई पर पूरा ध्यान देंगे। आपके बच्चे खूब तरक्की करेंगे। पति पत्नी के बीच काफी समय से चल रहे मतभेद खत्म होंगे, वह अब खत्म हो जाएंगे और भाइयों के बीच प्रेम बढ़ेगा। साथ ही आपको बता दें कि इस दौरान बिना वजह किसी से बहस करने से बचें, नहीं तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। नवरात्रि में बनने वाले तीन शुभ योगों के प्रभाव से व्यक्ति को समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा की प्राप्ति होगी। दोस्तों, इस दौरान आपके सारे काम बनते नजर आएंगे। राजनीति से जुड़े लोगों को इस दौरान कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। साथ ही आप परिवार के साथ अच्छा समय बिताएंगे। आपको भाग्य का पूरा साथ मिलेगा, जिससे आपको हर क्षेत्र में सफलता मिल सकती है। आय के नए स्रोत खुलेंगे। विदेश में पढ़ाई या यात्रा का सपना पूरा हो सकता है। नौकरी और पैसे वाले लोगों को भी लाभ मिल सकता है। माता रानी की कृपा से इस नवरात्रि नौकरी में आपको कई नए अवसर भी मिल सकते हैं। साथ ही आपके जीवन में कई तरह की खुशियां आ सकती हैं। अगर आप कोई नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो उसे इस दौरान पूरा कर सकते हैं। साथ ही आपके काम को देखते हुए आपको कोई बड़ी जिम्मेदारी सौंपी जा सकती है। साथ ही वेतन वृद्धि के भी योग बन रहे हैं।
इस नवरात्रि में माता रानी की कृपा से बेरोजगार लोगों को नौकरी मिल सकती है, भौतिक सुखों की प्राप्ति हो सकती है। साथ ही इस नवरात्रि में माता रानी को प्रसन्न करने के लिए आप नवरात्रि में माता की पूजा अर्चना करके ऐसा कर सकते हैं। पूरे विधि विधान से रानी के नौ रूपों की पूजा करने से आपको सहयोग मिलने वाला है, आपको कोई बड़ी नौकरी मिलने वाली है या आपकी सैलरी बढ़ने वाली है। साथ ही माँ दुर्गा जी की कृपा से आपके काम की सराहना होने वाली है। व्यापार करने वाले लोगों को भी विदेश में व्यापार के नए अवसर मिलने वाले हैं। उनका व्यापार अब विकसित होने वाला है। इसके साथ ही विद्यार्थी अपनी पढ़ाई में काफी ध्यान लगाएंगे और हर क्षेत्र में सफलता प्राप्त करेंगे। अब वे सफलता की नई ऊंचाइयों को छू पाएंगे। विद्यार्थियों पर माँ दुर्गाजी की कृपा दृष्टि रहने वाली है, जिससे उन्हें मनचाही नौकरी मिलने वाली है। धनु राशि वालों, आपको बता दें कि आपके समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी, जिससे आपका मन प्रसन्न रहेगा। और आपको बता दें कि माँ दुर्गाजी की कृपा से अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होंगे। अवसर पाकर आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपका जो भी काम बहुत लंबे समय से अटका हुआ था और माँ दुर्गाजी की कृपा से धनु राशि वाले लोग अपने करियर में सफल रहेंगे। माँ दुर्गाजी आपका भरपूर साथ देंगी। अगर आप कोई काम शुरू करना चाहते हैं तो उसमें आप सफलतापूर्वक शुरुआत कर पाएंगे। माँ दुर्गाजी की कृपा से आपको इस दौरान सहकर्मियों का पूरा सहयोग मिलेगा। व्यापार में वृद्धि, सामाजिक क्षेत्र में सफलता, अचानक धन लाभ होगा। इस नवरात्रि में माँ दुर्गाजी की कृपा आप पर विशेष रूप से रहने वाली है। अगली राशि है वृषभ। वृषभ राशि के जातकों को बता दें कि नवरात्रि में बन रहे शुभ योग से आपको काफी लाभ होने वाला है। दोस्तों, आपको बता दें कि माँ दुर्गाजी की कृपा से आपका समय अच्छा रहने वाला है। दोस्तों, वृषभ राशि के जातकों पर माँ दुर्गाजी की कृपा दृष्टि पड़ने वाली है। माना जा रहा है कि आपके परिवार में सफलता मिलेगी। साथ ही माँ दुर्गाजी की कृपा से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने की संभावना है। आपको बता दें कि माँ दुर्गाजी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। इसके साथ ही इस राशि के लोगों को कई प्रकार के आर्थिक लाभ और बड़ी सफलताएं मिलने वाली हैं। आपको अपने करियर में सफलता मिलेगी। आपकी मधुर वाणी के कारण आपके सभी काम पूरे होंगे। माँ दुर्गा की कृपा आप पर विशेष रूप से बन रही है, जिसके कारण इस नवरात्रि में आपकी धन संबंधी सभी समस्याएं समाप्त होने वाली हैं। इस नवरात्रि में आपके पूरे परिवार पर माँ दुर्गा की कृपा बन रही है।
जी हां दोस्तों, जिसके कारण आप अपने घर में कोई बहुत बड़ा शुभ कार्य का आयोजन कर सकते हैं। माँ दुर्गा की कृपा से आप धार्मिक कार्यों में भी बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे और गरीब और असहाय लोगों की भी आप खूब मदद करेंगे। आप खूब पुण्य अर्जित करेंगे। माँ दुर्गा की कृपा आप पर बन रही है। किसी गरीब का कल्याण आपके हाथों से होने वाला है। अगली राशि है तुला। तुला राशि वालों को बता दें कि तुला राशि के लोगों के लिए शारदीय नवरात्रि का यह महीना आपके स्वास्थ्य से जुड़ी कुछ राहत लेकर आया है। यह नवरात्रि माता रानी की कृपा से आपके करियर में बेहतरीन परिणाम देने वाली मानी जा रही है और नवरात्रि के नौ दिन बहुत ही शुभ साबित होने वाले हैं। तुला राशि के जातकों को माँ दुर्गा की कृपा का अद्भुत लाभ मिलेगा। आपको बता दें कि आपका आने वाला समय आपके लिए लाभकारी रहेगा। इसके साथ ही आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी। आपके जो भी काम रुके हुए हैं वो माँ दुर्गा पूरे करेंगी। भगवान शिव के नौ रूपों की कृपा से सभी रुके हुए काम पूरे होंगे। इस समय आपको अपार धन की प्राप्ति होगी। वहीं स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं से आप उलझे रहेंगे। तुला राशि के जातकों को अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना चाहिए। तुला राशि के जातकों को धन की प्राप्ति हो सकती है। माता शैलपुत्री की कृपा से आने वाला समय इन राशियों पर धन की वर्षा करने वाला है। तुला राशि वालों, आपकी झोली खुशियों से भरने वाली है। माता शैलपुत्री और माँ दुर्गा जी की कृपा से आपको नौकरी मिलने वाली है। आपके सभी अधूरे काम पूरे होंगे। माता रानी की कृपा से आने वाला समय परिवार में खुशियों का माहौल लेकर आएगा। आपको धन की प्राप्ति होगी। व्यापार में अचानक लाभ होगा और परिवार में शुभ कार्य होने के योग्य बनेंगे। आपको किसी धार्मिक यात्रा पर जाने का अवसर मिलेगा। आने वाला समय आपके लिए अच्छा रहेगा। अपनी वाणी के प्रभाव से इस महीने आपको किसी बड़े काम में सफलता मिलेगी। व्यापार में लाभ के योग बनेंगे। आप कोई नया काम शुरू कर सकते हैं। इस नवरात्रि में माता दुर्गा जी की कृपा आप पर विशेष रूप से पड़ रही है। तो दोस्तों, ये थीं वो भाग्यशाली राशियां। नवरात्रि में माता दुर्गा इन सभी राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली हैं और इनका जीवन खुशियों से भर जाने वाला है। तो दोस्तों, आपको जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। कमेंट में जय माँ दुर्गे अवश्य लिख दें। धन्यवाद दोस्तों।